नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल StudY Ganga पर। आइए हम आज बात करते हैं इंडियन कोस्ट गार्ड से संबंधित कि इस इसमें मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा। और सबसे बड़ी चीज़, यदि चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले और अन्य दोस्तों के साथ भी शेयर कर ले ताकि उन्हें भी इसका फ़ायदा हो सके, क्योंकि मैं प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा। 2018 से के पहले या उसके आसपास के क्वेश्चन को मैं सॉल्व कराऊंगा और इसमें सिर्फ जी जीएस संबंधित क्वेश्चन मैं सॉल्व कराऊंगा और जितना भी पीडीएफ मुझे मिलता रहेगा तो मैं सॉल्व कराता रहूंगा। यदि आपके पास भी पीडीएफ है तो मेरे व्हाट्सअप नंबर इक्यासी पंद्रह चौंसठ अड़तीस संतानवे या डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे व्हाट्सअप को। तो बात करें इंडियन कोस्ट गार्ड में कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे पहले हम तैयारी करने जाते हैं तो उनके पहले बारे में हमें पता होना चाहिए कि हम जैसे कोस्ट गार्ड की तैयारी कर रहे हैं तो इसमें कितने क्वेश्चन है, इसमें सिलेबस क्या है, तो मैं इसकी पूरी विस्तृत से चर्चा करूंगा। तो बता दें कि इसमें जो है साठ क्वेश्चन पूछता है। लोगों के द्वारा सबसे ज़्यादा यही सवाल पूछा गया कि, और मैं बताना चाहूँगा कि सर कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो साठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और मैं बताना चाहता हूँ कि साठ क्वेश्चन के साठ नंबर, यानी एक क्वेश्चन के एक नंबर। और दूसरी चीज़ कि पासिंग मार्क कितना होता है, कितना भी कैंडिडेट ने जो है क्वेश्चन किया है मेरे पर्सनल व्हाट्सअप पे भी और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी किया था कि सर जो है पासिंग मार्क कितना होता है। तो मैं बता दूं कि बहुत सारे लोगों को संतुष्ट रहते हैं कि इंडियन कोस्ट गार्ड में पासिंग नंबर क्या होता है। उन्हें बताना चाहूँगा कि कोस्ट गार्ड में ओबीसी जनरल की पासिंग नंबर लगभग 30 से एबव, देखिए 2018 की बात करें तो 30 के आसपास मांग मांग रहे थे, लेकिन अब मैं बात करूं कि आप लगभग 35 प्लस क्वेश्चन करके आइएगा तभी जाके आपके सिलेक्शन को संपूर्ण माना जाता है। और एस सी एस टी की पासिंग दो सत्ताईस नंबर मानी गई थी। और दूसरी चीज़ की इंडियन कोस्ट गार्ड का एग्ज़ाम कितनी मिनट का होता है, तो 45 मिनट का गोस्ट एग्ज़ाम होता है और 60 क्वेश्चन होते हैं। अब बात करते हैं पहले क्वेश्चन से हम, आइए हम प्रैक्टिस कराते हैं पहले क्वेश्चन से। तो पहले क्वेश्चन की बात करें हम, दिया गया क्वेश्चन है, यदि आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। जैसे ही डिस्क्रिप्शन खोलेंगे उसमें जितने भी वीडियो हैं, मैथ के यदि वीडियो देखना चाहते हैं तो मैथ का वीडियो वीडियो देख सकते हैं, यदि रीजनिंग का देखना चाहते हैं तो रीजनिंग का, यदि जीके जीएस का देखना चाहते हैं तो जीके जीएस का। बहुत लोगों ने कमेंट किया था सर आप हमें इसकी तो जानकारी दे दिए, जॉब अलर्ट से संबंधित आपने जो जानकारी दिया था उससे भी अगर चुनना चाहते हैं तो मैं भी डिस्क्रिप्शन में लिख दिया हूँ, वहाँ से भी देख सकते हैं कि आपके लिए कौन-कौन से जॉब आए हैं। तो बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। तो देखिए टेस्ला, टेस्ला की इकाई क्या है? तो देखिए टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की इकाई है, चुंबकीय टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र की इकाई है। अब बात करते हैं चुंबकीय क्षेत्र का, तो एम्पियर प्रति मीटर। बात करते हैं एम्पियर प्रति मीटर को और क्या लिख सकते हैं, तो वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर, या इसका हम बीमी सूत्र क्या लिख सकते हैं, एम टी के पावर माइनस टू ए के पावर माइनस वन। देखिए मैंने इसके सारे क्वेश्चन को बता दिए। देखिए मैं बात कर रहा हूँ एक क्वेश्चन, लेकिन बता रहा हूँ इसके सारे फैक्ट को, जरूर ध्यान दीजिएगा। एक्स्ट्रा फैक्ट क्वेश्चन आजकल बहुत पूछे जाते हैं। बात करें दूसरे क्वेश्चन की, तो बोतल के अंदर पानी जमने से वह क्यों टूट जाता है? तो बात करें, देखिए जब भी पानी जमेगा ना तो पानी का आयतन बढ़ जाएगा। क्या करेगा, पानी का आयतन बढ़ जाएगा, इसलिए जो है बोतल फट जाता है। बात करें तीसरे क्वेश्चन की, तीसरे क्वेश्चन की तो इसमें बात करते हैं परमाणु के केंद्र को क्या कहते हैं। परमाणु के केंद्र को हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियस कहते हैं। परमाणु के केंद्र को क्या कहते हैं, न्यूक्लियस कहते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बीसीजी टीका किस रोग की रोकथाम के लिए दिया जाता है? तो सभी को पता है कि ये टीबी के रोकथाम के लिए किया जाता है। बात करें हम बैरोमीटर पाठ्यांक में यदि आकस्मिक गिरावट से मौसम की कौन सी दशा को सूचित करता है? यदि एकाएक गिरावट हो तो ये हमें तूफानी मौसम के बारे में बात करता है। एकाएक गिरावट हो, यदि धीरे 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 गिरावट हो तो वे क्या करते हैं, तो क्या संकेत देता है कि वर्षा होगी। इसके जितने भी फैक्ट हैं मैं बता दे रहा हूं। एकाएक ऊपर चढ़े तो क्या होगा, मौसम साफ रहेगा। अब बात करते हैं छठे क्वेश्चन की। तो छठे क्वेश्चन में गोबर गैस में प्रमुखतः क्या होता है? तो बात करते हैं गोबर गैस में मीथेन गैस होते हैं, कितने परसेंट? आ, ये देखिए ये जो क्वेश्चन है 2018 में पूछा गया था और यही क्वेश्चन जो है एयरफोर्स की 2019 वाले एग्जाम में पूछा गया। तो ध्यान देना सभी क्वेश्चन, अगर आपने वीडियो स्किप किया होगा तो वीडियो को नहीं समझ पाएंगे। एक भी क्वेश्चन को स्किप मत कीजिए, एक भी को स्किप मत कीजिए, नहीं तो समझ में नहीं भी आएगा। और मैं बीच बीच में बता रहा हूँ कि ये क्वेश्चन कब पूछा गया था और किस एग्जाम में पूछा गया था। देखिए ये भी एयरफोर्स से क्वेश्चन पूछा गया था और एनडीए में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। एनडीए में ये अरेंजमेंट करने के लिए क्वेश्चन दिया गया था। बात करें पीएच शब्द का क्या दर्शाता है, तो हम जैसा कि जानते हैं पीएच शब्द जो है अम्लीयता और क्षारीयता को दर्शाता है। तो किस ऑप्शन में अम्लीयता और क्षारीयता है, तो हम घोल की अम्लता और क्षारकता को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आठवें क्वेश्चन की। परमाणु जिनकी परमाणुवीय संख्या एक जैसी होती है लेकिन अलग-अलग द्रव्यमान हो, संख्या होते हैं, ये तो डिफिनीशन है, ये किसका डिफिनीशन है? बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की, तो समस्थानिक का डिफिनीशन है। कौन सा समस्थानिक है? ऑप्शन नंबर में समस्थानिक, ऑप्शन नंबर डी। समस्थानिक में जो है परमाणु संख्या एक जैसी होती है लेकिन परमाणु संख्या एक जैसी होती है लेकिन अलग-अलग परमाणु द्रव्यमान होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रथम श्रेणी के उत्तोलक का उदाहरण। तो ये तो बिना देखे आप ऑप्शन को मार सकते हैं। कैंची है, कैंची उत्तोलक का प्रथम उदाहरण है। और यदि कैंची ऑप्शन में न रहता तो चिमटा भी दिया रहता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बर्फ की तुलना में कंक्रीट फर्श पर चलना आसान है क्योंकि, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर दस, क्योंकि कंक्रीट जो है ना, कंक्रीट बर्फ से ज़्यादा घर्षण प्रस्तुत करती है। हीरा चमकीला दिखाई देता है, इसका रीजन क्या है? हीरा जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण चमकीला दिखाई देता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा बारहवां क्वेश्चन है। बारहवां क्वेश्चन क्या था कि निम्न में से कौन सा धातु नहीं है। देखिए बहुत ही अच्छे क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपको बता दें एयरफोर्स में ये क्वेश्चन आया था 2019 के और 2017 के एग्जाम में। मैं बता दूं कि उसमें ये क्वेश्चन पूछा था कि निम्न में से कौन सा धातु है उसको अरेंज कीजिए। और एनडीए में भी ये क्वेश्चन घुमा फिरा क्या रहा है। तो बारहवीं का क्वेश्चन जो है लिथियम बी, हीलियम होगा सॉरी, बारहवें का बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये बीच में प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस सेट है। जैसे अरुणाचल प्रदेश का निर्माण कब कराया गया, तो मैं बता दूं कि और ये उस समय कौन सा राज्य बना था। बीच बीच में आपको बताता चलूं कि अरुणाचल प्रदेश 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को भारत का राज्य बना था और ये 24वां राज्य बना था। हड़प्पा के लोगों किस खेल में रुचि रखते थे? तो शतरंज में। आइवरी कोस्ट पहले किस देश का उपनिवेश था? तो ब्रिटेन का। बात करते हैं नेक्स्ट हमारा प्रैक्टिस सेट की, तो पुर्तगाली पश्चिमी अफ्रीका का नाम बदलकर बाद में क्या रखा गया? अंगोला। पृथ्वी एक घंटे में कितने देशांतर घूम लेती है? 15 डिग्री। हर्षवर्धन के समय कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? तो वेनसांग। भारत की महिला व्यावसायिक चंदा कोचर का संबंध किस बैंक से है? तो आई सी आई सी आई बैंक से है। अब चलते हैं इसके प्रैक्टिस सेट दूसरे से दूसरे पर आते हैं हम। एलपीजी का मुख्य अवयव है, तो एलपीजी का मुख्य अवयव है ब्यूटेन। एलपीजी का मुख्य होते हैं। और दूसरी बात करें, दूसरे क्वेश्चन, समस्थानिक में भिन्न होते हैं, तो क्या भिन्न होते हैं? समस्थानिक में न्यूट्रॉन भिन्न होते हैं। अब बात करें तीसरे क्वेश्चन की, तीसरे क्वेश्चन में हम देख रहे हैं तीसरे क्वेश्चन में क्या है कि सिल्वर फास्फेट का सूत्र पूछा है। देखिए ये ग्रुप डी के लिए भी बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है और कोस्ट गार्ड के लिए भी, दोनों की जीएस सेम है, बहुत ही दोनों के साइंस से क्वेश्चन सेम है। सिल्वर की बात करें तो सिल्वर का सिल्वर फॉस्फेट का सूत्र पूछा है, तो मैं बात करा दूं कि सिल्वर फॉस्फेट का सूत्र होता है एजी थ्री। एजी थ्री किस किस ऑप्शन में है? तो एजी थ्री सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, option number A, Ag three P O four. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? एसिटिक अम्ल पाया जाता है। इसका निर्माण जो है आचार औचार को करते हैं। एसिटिक अम्ल का कारण क्या है? ये खट्टा कर देता है किसी चीज को और स्वाद बना देता है। कार्बन डाइऑक्साइड को चूने में सॉरी चूने के पानी में प्रवाहित करने पर दूधिया हो जाता है। इसका कारण क्या होता है? तो इसका कारण है सी ए सी ओ थ्री। कारण यही है कि ये होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। छठा, जब सल्फर डाइऑक्साइड का जल में विलय करते हैं तो कौन सा अम्ल मिलता है? तो बात करें कि छठे का, छठे का जो है सल्फ्यूरिक अम्ल मिलता है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का हम आपसे उम्मीद करते हैं कि आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा कि सल्फ्यूरिक अम्ल का रासायनिक सूत्र क्या होता है। और सभी लोगों को से एक भी क्वेश्चन हमें पूछना पड़ेगा कि जैसे दाढ़ी बनाने के लिए आप कौन से दर्पण का उपयोग करते हैं? जिन भी कैंडिडेट का दाढ़ी अभी तो लगभग आप इस समय 18 से 24 के एज में हैं, तो आप जानते होंगे कि आपका दाढ़ी बढ़ गया है और उससे बनवाने जाते हैं तो कौन से दर्पण का यूज करते हैं? तो बात करें सातवें के अवतल दर्पण का, अवतल दर्पण ऑप्शन नंबर डी। अब बात करते हैं आठवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा आठवां क्वेश्चन है मरीचिका प्रकाश की किस घटना का उदाहरण है? अभी हमने इसके पहले वाले भाग में बताया था पूर्ण आंतरिक परावर्तन। देखिए चालक के प्रतिरोध का मात्रक है, चालक के प्रतिरोध का मात्रक क्या है? ओम है। पास्कल की इकाई क्या है? पास्कल किसकी इकाई है? दाब की इकाई है। बात करते हैं ग्यारहवां और बारहवां लास्ट क्वेश्चन की। तो शुद्ध जल का, शुद्ध जल का क्वथनांक होता है 100 डिग्री सेंटीग्रेड। एक वस्तु द्रव में तैर सकती है, यदि इस पर उत्प्लावन बल होगा तो क्या होगा? वस्तु के भार से अधिक होगा तभी तैरेगी। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट जरूर कीजिएगा। यदि चैनल पर नए हैं तो अब चैनल को भाई सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो, अन्य दोस्तों के साथ शेयर करो। दूसरी चीज कि इसमें कितना क्वेश्चन पाया जाता है इसके बारे में हमने पूरा विस्तृत से चर्चा कर दिया है। डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दे दिए गए हैं, आप वहां से इसके पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।